तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Phonepe Business यानी कि Phonepe Merchant के बारे में कि किस तरह से आप घर बैठे अपने मोबाइल फोन से phonepe business account open कर सकते हो। और इतना ही नहीं, ऐसे आप अपने एड्रेस पर बिल्कुल फ्री में क्यूआर कोड मंगवा सकते हो। इसका डिटेल्स भी इसी वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। आपको करना क्या है, बस मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक करना है। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
हाँ, तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में Phonepe Business ऐप को डाउनलोड कर लेना है। इसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। आप लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना। जब आप इसे ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब देखो यहाँ पर आपको वाइल यूजिंग the app ये वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है, यानी कि अलाउ कर देना है। उसके बाद में देखो फ्रेंड्स, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। इंटर योर मोबाइल नंबर, अब आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर इंटर करके नीचे वेरीफाई का बटन है, वेरीफाई कर देना है। वेरीफाई पर क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। आपको अच्छे से ओटीपी इंटर करके दोबारा से वेरीफाई कर देना है। तो वेरीफाई हो जाएगा, फिर लोडिंग वगैरह लेगा। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर देखो लेट्स गेट स्टार्टेड और यहाँ पर ब्लू कलर में स्टार्ट नाउ का बटन दिया गया है। आपको क्या करना है, स्टार्ट नाउ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर अलाउ करना है। अलाउ करोगे तो आपके सामने Business डिटेल्स का पेज ओपन होकर के आ जाएगा। अब इसे आपको अच्छे से फिलअप कर देना है। सबसे पहले यहाँ पर Business नेम आपसे पूछा जा रहा है, तो आपका जो भी Business का नाम है, सनी डिजिटल सेवा या फिर फैशन स्टोर, तो आपको वो नेम अच्छे से लिख देना है। उसके बाद Business कैटेगरी सेलेक्ट करना है और फिर Business लोगो जो कि ऑप्शनल है। अगर आपके पास में अपना Business का लोगो है तो आप यहाँ पर सेट कर देना या फिर आप अपना फोटो भी सेट कर सकते हो। उसके बाद देखो नीचे कंटिन्यू का बटन है, हम कंटिन्यू कर देंगे। कंटिन्यू करते ही लोडिंग मैप यानी कि कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब देखो यहाँ पर आपको अपना मैप सेलेक्ट करना है, यानी कि जहां पर आपका Business है, जहां पर आपका शॉप है, उसे मार्क कर देना है कुछ इस तरह से। देख सकते हो यहाँ पर स्टोर या फ्लैट नंबर, बिल्डिंग नेम भी लिख देना है, तो आप लिख करके यहाँ पर कंटिन्यू कर देना, ऑटोमेटिक वो यहाँ पर ले लेगा, यानी कि आपका लोकेशन गूगल मैप के अंदर सेट हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पर कंटिन्यू कर देना है, होल्ड ऑन कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा और finally congrats you have been listed on the PhonePe app. उसके बाद यहाँ पर एक्सेप्ट पेमेंट नाउ और स्किप दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको क्या करना है, एक्सेप्ट पेमेंट नाउ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, स्टार्ट एक्सेप्टिंग पेमेंट कुछ इस तरह का पेज आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर भीम यूपीआई, फोन पे वैलेट दोनों पर आपको टिक कर देना है, ऑटोमेटिकली टिक किया हुआ आएगा। आपको नीचे कंटिन्यू का बटन दिया गया है, कंटिन्यू कर देना है। तो चलिए फटाफट से हम इसे कंटिन्यू कर देंगे। इसके बाद में इंटर बैंक अकाउंट डिटेल्स का पेज ओपन होकर के आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना account number, re enter account number, आईएफएससी कोड और अकाउंट टाइप, सेविंग या करेंट, आपको अच्छे से सेलेक्ट करके क्या करना है, वेरीफाई का बटन है, वेरीफाई कर देना है। तो देख सकते हो यहाँ पर हमारा डिटेल्स वेरीफाई हो रहा है, आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। तब तक आप लोग प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए जैसे ही हमारा डिटेल्स वेरीफाई हो जाएगा तो हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। You can now start accepting payments और नीचे में एक्सेप्ट अनलिमिटेड पेमेंट्स का बटन देखने को मिल जाएगा और उसके नीचे स्किप का बटन दिया गया है। तो हम क्या करेंगे, एक्सेप्ट अनलिमिटेड पेमेंट्स वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। तो उसके बाद में चूज Business टाइप का पेज ओपन होकर के आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर इंडिविजुअल सेलेक्ट कर लेना है, फिर कंटिन्यू का बटन दिया गया है, कंटिन्यू कर देना है। इसके बाद में अब आपको यहाँ पर पैन कार्ड का डिटेल्स इंटर कर देना है। देख सकते हो अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो जीएसटी नंबर इंटर कर देना, या फिर यूज पैन कार्ड आईडी भी यहाँ पर यूज कर सकते हो, यानी उपयोग कर सकते हो। तो मैं सलाह दूंगा कि इंटर पैन कार्ड नंबर यानी कि 12 डिजिट का जो पैन कार्ड नंबर होता है वो आपको इंटर करके, यानी यहाँ पर लिख करके अच्छे से वेरीफाई का बटन है, वेरीफाई कर देना है। जीएसटी में आपको कुछ भी इंटर नहीं करना है, इसे ऐसे ही रहने देना। बस आपको अपना पैन कार्ड का नंबर यूज पैन कार्ड वाले में अच्छे से इंटर करके वेरीफाई कर देना है। उसके बाद में देख सकते हो वेरीफाइंग डिटेल्स कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। और फिर इसके बाद finally your verification is completed कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा और नीचे डन का बटन है, आपको डन कर देना है। अब देखो यहाँ पर आपका merchant अकाउंट यानी कि Business अकाउंट बन चुका है। डन पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह के इंटरफेस के साथ phonepe business app open हो जाता है। देख सकते हो ये ऐप का होम पेज है। ऊपर लेफ्ट साइड में प्रोफाइल का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने business details, manage QR code, बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले हम Business डिटेल्स को ओपन करेंगे। देख सकते हो यहाँ पर Business नेम, Business डिटेल्स में आपका मोबाइल नंबर और आपका एड्रेस भी देखने को मिलेगा। जीएसटी हम लोग नहीं जोड़े हैं इसलिए इन प्रोसेस दिखा रहा है। कैटेगरी फ्यूल हम सेलेक्ट किए थे, पेमेंट ऑप्शन ऑल भीम यूपीआई ऐप्स। तो यहाँ से अब हम बैक कर देंगे। उसके बाद में क्यूआर कोड कैसे आपको मिलेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ से बैक करेंगे तो देखो एक दूसरा ऑप्शन है मैनेज क्यूआर कोड्स, तो इस वाले ऑप्शन को हम ओपन कर देंगे। ओपन करेंगे तो देखो यहाँ पर थोड़ा सा हमें वेट करने को बोला जा रहा है। क्या बोला जा रहा है कि 2 से 3 दिन तक का आप वेट कीजिए, आपका डॉक्यूमेंट चेक किया जा रहा है, यानी कि हमारा डॉक्यूमेंट अंडर रिव्यू में है। अगर 2 से 3 दिन तक का हम वेट कर लेते हैं तो हमारा क्यूआर कोड यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जिसके द्वारा हम पेमेंट एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो चलिए आप लोगों के लिए मैं 2 से 3 दिनों तक का वेट कर लेता हूँ, इसके बाद का प्रोसेस हम आगे देखेंगे। तो यहाँ पर मेरे 3 दिन कंप्लीट हो जाने के बाद मैं दोबारा से phonepe business ऐप को ओपन कर दूंगा। तो देखिए हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। हम दोबारा से प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर चले जाएंगे। लेफ्ट साइड कॉर्नर में प्रोफाइल का ऑप्शन दिया गया है, इसे ओपन करेंगे और डायरेक्ट मैनेज क्यूआर कोड्स पर क्लिक करेंगे। तो देख सकते हो हमारा क्यूआर कोड यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। व्यू क्यूआर पर क्लिक करके हम अपना क्यूआर कोड देख सकते हैं कुछ इस तरह से। देख सकते हो अब आप इसे कस्टमर के द्वारा स्कैन करवा करके पेमेंट एक्सेप्ट कर सकते हो। चलिए अब मैं आपको बता देता हूं कि कुछ एडिट वगैरह करना होगा तो कैसे करेंगे। तो हम दोबारा से बैक चले जाएंगे। अगर हमें Business डिटेल्स में कुछ एडिट करना है तो इसे ओपन करेंगे और पेंसिल के बटन पर क्लिक करके हम एडिट वगैरह कर लेंगे। उसके बाद में अगर आपको बैंक अकाउंट में कुछ एडिट वगैरह करना है तो देखो मैनेज बैंक अकाउंट्स को ओपन करेंगे और नीचे ऐड न्यू बैंक अकाउंट का बटन दिया गया है, ऐड न्यू अकाउंट, यहाँ पर क्लिक करके नया बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से अगर आपको कुछ एडिट वगैरह करना है तो एडिट कर सकते हो। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ यार जाते जाते आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। Bye friends, see you again.